परिक्सा को लेकर बहुत ही बड़ी कबर है 16 माई को ये परिक्सा होने थी लेकिन अब ये परिक्सा 16 माई को नहीं हो पाएगी अब नहीं होगी ये परिक्सा और इसकी नई त्यूति क्या है उसके बारे में बात करते हैं उसे चलिए थोड़ा सा एक अपडेट देख लेते कि क्या वास्तव में इस भरती परिक्सा को एक्जाम को निरस्थ कर दिया गया है यहां सिरफ यह अफवाई है तो देखे का यहां पर आप देख सकते हैं PTT परिक्सा को इस्तगित कर दिया गया है और Twitter के जरी राजस्तान पत्रिका जो न्यूज है राजिस्तान पत्रिगा के एक ब्रेकिंग न्यूज है या भी सिरफ 40 सेकेंड हुए है इस न्यूज को आए हुए जिसमें साथियों ये दावा किया गया है कि परदेश में PTT परवेस परिक्सा इस्तगित की गई परिक्सा 16 मई को होनी थी परिक्सा जी आँ साथियों जो आप का मांग थी याँ पर कई दिनों से मैं देख रहा था कि विद्यार्तियों की मांग भी चल रही थी कि परवेस परिक्सा को इस्तगित किया जाए अलंकि PTT की परिक्सा इस्तगित होना 100% ते था लेकिन फिर भी बच्चे मांग कर रहे थी कि सर इस परती एक्जाम को इस्तग अग्द निरने ले लिया है और जो PTT दो वरसका हो या चार वरसका सारे के सारे एक्जाम PTT के निरस्त हो चुके हैं और इसके लिए सातियों आप कहेंगे कि नई तिति कब गोसित होगी तो इसके बारे में अभी तक कोई जानकारी नहीं दी गई है हो सकता तुरंती इसके बारे में अपनको अपडेट मिल जाए कि नई तिति हो कब गोसित होगी लेकिन आप यकिन वानके चलिएगा जब तक कोरोना चल रहा है तब तक आपको नई तिति के बारे में सोच रहा ही नहीं है बलकि अपने दोरा जो भी क्लासेड लाई जारी है BSTC और PTT के लिए उनक आपको कहीं पे भी कोई कमेंड करने की आवसकता नहीं है कि एक्जाम कब होगा यहां पर किसे से पूछने की आवसकता नहीं है मैंने आपको अपिसली प्रूब भी बता दिया है जो क्या राजिस्तान पद्रिका का ट्वीटर है आप ट्वीटर पर चलाते तो देख सकते है कि PTT की परिक्साय वो इस्तगित हो गई है तो सातियों अच्छे से तयारी कीजिएगा और जब भी कोरोना जाएगा तब आपका एक्जाम हो जाएगा चलते हैं चलिए मिलेंगे अगली किलास में तब तक खुस रहिए अच्छे रहिए जे जे राजस्तान जे हिंद जे भात बंदे मातरम